दोस्तों आज हम उगाने वाले हैं कुछ इस तरह का खीरे का पौधा तो सबसे पहले हम कुछ लकड़ी की पटरियों को लेंगे और उसमें कील ठोक कर उसे कुछ इस शेप में बना लेंगे उसके बाद पटरियों में लोहे की डंडी ठोक कर उसमें तार बांध लेंगे और पटरियों में मिट्टी भर कर उसमें खीरे के बीज को लगा कर पानी से उसकी सिंचाई कर देंगे फिर पौधों को बूंद बूंद पानी देने के लिए लोहे के डंडी में डबा बांध देंगे और उसमें एक पाइप जोड़कर डबे को पानी से भर देंगे उसके बाद लगभग 15 दिन बाद आप देखेंगे कि हमारे पौधे पूरी तरह से मिट्टी से बाहर निकल चुके हैं और अब हम उसकी निराई गुड़ाई कर देंगे और एक अंड़ा घोल कर पौधों की उससे सिंचाई कर देंगे फिर लगभग 20 दिन बाद आप देखेंगे कि हमारे पौधे में फूल लग चुके हैं और अब हम एक आदी को बारी काट कर पानी में उसे घोल लेंगे और पौधों पर उसका छिड़काव कर देंगे उसके बाद लगभग 2 महीने बाद आप देखेंगे कि हमारे पौधे में धेर सारे खीरे के फल लगकर तैयार हैं खाने के लिए